नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम डिस्कस करेंगे PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER, और इसको डिस्कस करने का मेन मोटिव ये है कि आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। मोस्ट ऑफ द कोऑपरेटिव की सेक्शन जो लेक्चर है हमारे ख़त्म होने वाले हैं। uh, जैसे कि आपका क्रेडिट स्ट्रक्चर सोसाइटी के जितने भी कोऑपरेटिव बैंक्स हो गया, एनसीडीसी हो गया, आरबीआई हो गया, नाबार्ड हो गया, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा कोऑपरेटिव सेक्शन का स्टार्टिंग का जो चैप्टर है हिस्टोरिकल इन्वॉल्वमेंट, ओके, वो भी डिस्कस कर दिया है। History of cooperatives in India, वो अभी एक लेक्चर जो है वो आ रहा है। अ, इसके अलावा हमने मोस्टली जो कोऑपरेटिव सेक्शन है वो हमने कवर कर ली है, और आज उसी की एक ये मॉडल आंसर ही समझो, सॉरी मॉडल क्वेश्चन पेपर ही समझो। ये आपको प्रैक्टिस करना है, वो इसलिए करना है क्योंकि ये ओल्ड पेपर जो है इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको ये आइडिया हो जाएगा कि कैसा एग्ज़ाम, एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो आएगा वो किस तरीके से आएगा, क्योंकि थ्योरी तो बहुत सारी हमने पढ़ ली है और अब इसको प्रैक्टिकली इंप्लाई कैसे करना वो पढ़ लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं जो PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER में आया हुआ है। अ, सबसे पहला क्वेश्चन है question number one, dash is an economic order where various economic activities are carried out by the private individual for the sake of profit. Private profit के लिए कौन सा इकोनॉमिक ऑर्डर जो होता है, वेरियस इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, वो आपने बताना है। इनमें से ऑप्शन जो है कैपिटलिज्म, कॉपरेशन या फिर सोशलिज्म, कम्युनिज्म। तो सबसे पहले आपको कैपिटलिज्म का और सोशलिज्म का और कम्युनिज्म का एक आइडिया पता होना चाहिए, वो थोड़ा सा देख लेते हैं, फिर इसका आंसर देते हैं, फिर आपको एक क्लियरिटी ऑफ थॉट हो जाएगी कि एक्चुअल में क्या है, क्योंकि मैंने ये डिस्कस नहीं किया है कैपिटलिज्म और सोशलिज्म डिटेल में। इसका देख लेते हैं, एक ही जो डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके अलावा डायरेक्ट क्वेश्चन और उसके आंसर टिक करेंगे। ओके, अब इसमें देखना है कैपिटलिज्म होता क्या है। कैपिटलिज्म होता है, capitalism means, capitalism means private ownership. ये एक आइडियोलॉजी है, एक है कैपिटलिज्म, एक आ गया सोशलिज्म, ठीक है। और इन दोनों का अंतर क्या है ये आपको ब्रीफली पता होना चाहिए। कैपिटलिज्म मतलब हो गया प्राइवेट ओनरशिप, प्राइवेट ओनरशिप मतलब हो गया कि right to property, okay, right to property हो गया लिबरलिज्म टू मेक प्रॉपर्टी, या फिर अपने पास प्रॉपर्टी जो है उसको रखना। ये पूरा आइडिया जितना भी है इसको बोलते हैं लिबरलिज्म। ओके, क्या बोलते हैं? लिबरलिज्म। ये एक्चुअल में पॉलिटिकल साइंस का ये कंसेप्ट है, तो आपको पता होना चाहिए। कैपिटलिज्म एक्चुअल में क्या हुआ, जिसमें आपकी प्राइवेट ओनरशिप रहेगी किसी भी चीज़ के लिए, और इसी में आता है राइट टू प्रॉपर्टी या फिर लिबर्टी टू मेक प्रॉपर्टी, ये पूरा जितना भी कंसेप्ट आता है ये लिबरलिज्म में आता है, ठीक है। अब लिबरलिज्म क्या है? Liberalism is a way of life in the western life, ठीक है। वेस्टर्न सोसाइटी जितनी भी है, वेस्टर्न सोसाइटी जितनी भी है उसमें एक लिबरलिज्म जो है एक वे ऑफ लाइफ है। अब लिबरलिज्म में तीन कंसेप्ट आते हैं जो कि आपको समझना ज़रूरी है। एक है सोशल एथिक्स, एक पॉलिटिकल एथिक्स और इकोनॉमिक एथिक्स। और जो कैपिटलिज्म है वो किस में आता है? वो आता है इकोनॉमिक एथिक्स में, मतलब इकोनॉमिकल में आता है तुम्हारा कैपिटलिज्म। अब सोशल एथिक, एथिक्स जो होता है उसमें आता है survival of the fittest. Okay, liberalism is a way of life. Liberalism क्या है? It is a way of life. इसमें तीन कंसेप्ट आते हैं, एक सोशल एथिक्स, पॉलिटिकल एथिक्स और इकोनॉमिक एथिक्स। और जो सोशल एथिक आता है इसमें survival of the fittest, political ethic जो आता है उसमें आता है लेजिस फेयर स्टेट, ओके। और इकोनॉमिक एथिक्स में आता है कैपिटलिज्म, जो हम पढ़ रहे हैं कैपिटलिज्म। तो इसमें मोस्टली इकोनॉमिकली एक्टिविटी होगा जिसमें प्रॉफिट की बात करते हैं, जिसमें प्राइवेट ओनरशिप की बात करते हैं हम, ओके। ये वो इकोनॉमिकल सिस्टम है जिसमें हम कैपिटलिज्म की बात करते हैं। तो आपको एक आइडिया हो जाए, हो गया कि क्या है। अब जैसे सोशलिज्म क्या हुआ, सोशलिज्म जो एक अलग से डॉक्ट्रिन है, ठीक है, फिलॉसफी है। इज्म जिधर भी लिखा होगा उसका मतलब हो गया फिलॉसफी। तो सोशलिज्म जो फिलॉसफी, फिलॉसफी है, डॉक्ट्रिन है, वो डिमांड करती है कॉमन ओनरशिप, ठीक है। कॉमन ओनरशिप होगी, सबकी कॉमन ओनरशिप होनी चाहिए। और यही जो है इनका जो इकोनॉमिक कंसेप्ट रहता है वो इक्वालिटी रहता है। किसका? सोशलिज्म का। सोशलिज्म का जो इकोनॉमिकली कंसेप्ट रहता है वो रहता है इक्वालिटी, कि सबको इक्वल दर्ज, दर्जा दिया जाना चाहिए, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, ठीक है। इसमें कॉमन ओनरशिप होती है। बट कैपिटलिज्म क्या है? ओनली प्रॉफिट मोटिव, और इसमें इकोनॉमिक एक्टिविटी जो होती है वो कैपिटलिज्म होती है। सॉरी, लिबरलिज्म में इकोनॉमिक एक्टिविटी जो होती है वो कैपिटलिज्म होता है और इसमें प्राइवेट ओनरशिप रहती है, ओके। और इसके अलावा सोशलिज्म जो है इसमें कॉमन ओनरशिप होगी, सबका जो है, सबका साथ सबका विकास, ओके। और इकोनॉमिकल जो इसकी एक्टिविटी होगी सोशलिज्म की वो इक्वालिटी होती है। I hope you got the point, something is better than nothing. अब इसका आंसर क्या आएगा, अब आप आंसर इसका दे सकते हो। ऐसा इकोनॉमिक ऑर्डर, ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी जिसमें प्राइवेट ओनरशिप हो, ठीक है, for the sake of profit, ठीक है, प्राइवेट इंडिविजुअल है उसकी ओनरशिप हो, तो इसका क्या आ गया? कैपिटलिज्म। सोशलिज्म में क्या आएगा? कॉमन ओनरशिप होगी, ठीक है, और कॉपरेशन आपको पता ही है विदाउट प्रॉफिट होता है। फिर सेकंड जो है, dash implies economic, political and social brotherhood among the cooperative of various countries of the world. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, ए cooperative Commonwealth. इसके अलावा क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये सबको आना चाहिए, International Cooperative Alliance founded in the year. तो ये आपको बताना है कि इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस है वो कब बनी है। ओके, इसका आंसर क्या हो सकता है? Option A 1888, B 1890, C 1895, D 1893। और इसका आंसर क्या है? आंसर इज 1895। ठीक है, और इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस 1999 में इन्होंने सेवन प्रिंसिपल दिए थे। ओके, जो सेवन प्रिंसिपल थे वो हम ऑलरेडी लेक्चर में डिस्कस कर दिया है हमने, जो नहीं देखा है सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट में जाके लेक्चर देख लें। कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव पे ऑलमोस्ट ऑल लेक्चर जो आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, there are dash principle of cooperation revise by ICA in 1995। तो कितने प्रिंसिपल हैं? नाइन फोर सेवन एट। तो ये मैंने बताया कि आईसीए प्रिंसिपल जो 1995 में आया, जो इंटरनेशनल लेवल पे कोऑपरेटिव के लिए, कॉपरेशन के लिए प्रिंसिपल थे, उनको एक्सेप्ट किया गया था, तो वो किया था 1995 में। इसका आंसर है सी। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, कार्वे कमीशन जो है उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट की थी, तो आपने बताना है कौन से ईयर में उन्होंने कार्वे कमेटी ने, कार्वे कमीशन एक्चुअल में बैठाया गया था कोऑपरेटिव को लेके, ठीक है, इसी कॉपरेशन को लेके। ओके, आपने अगर रॉसडेल प्रिंसिपल पढ़े हैं, रॉसडेल प्रिंसिपल स्टार्टिंग में आए थे 1937 में, उसके बाद 1966, 67 में आए थे, और इसके बाद इसी प्रिंसिपल को, अ, आईसीए ने 1995 में अडॉप्ट किया है। ओके, तो उसी के बेस पे 1966 और 67 में इनको बैठाया गया था कार्वे कमेटी को। ठीक है, और इस कमीशन ने रिपोर्ट अपनी कब सबमिट की वो आपने बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या है? D part. Okay, 1966। Okay, next आ गया आपका question number six, dash is not a principle of the cooperation. तो इसमें क्या है कि आपने बताना है, अगर आपने सेवन प्रिंसिपल याद कर दिए ना आईसीए के 1995 वाले, जो हमने ऑलरेडी लेक्चर डिस्कस कर दिया है, तो आप इसका आंसर आराम से दे सकते हो। ओके, देखो उसमें प्रिंसिपल में ही लिखा है पहला ओपन एंड वॉलेंट्री मेंबरशिप, इसने और क्वेश्चन में ध्यान रखना है जहाँ नॉट लिखा होगा तो वो भी ध्यान रखना है। Open and voluntary membership yes ये तो है, ऑटोनॉमी एंड इंडिपेंडेंस ये भी है, कंसर्न फॉर कम्युनिटी ये भी है, लेकिन ये जो चीज़ है ये नहीं दी है। ओके, ये प्रिंसिपल है, जो प्रिंसिपल है सेवन के सेवन याद कर देने आपने, रट लेने हैं। ओके, आंसर वहीं से निकल जाएंगे। तो इन, इसका आंसर क्या हुआ? सिक्स का C part. Next question number seven जो है, Rochdale Equitable Pioneer Society in England was found in the year. तो रॉसडेल इक्विटेबल पायनियर सोसाइटी जो इंग्लैंड में बनी है, ये किस कौन से ईयर में बनी है? 1856, बी पार्ट 1833, 1854, 1844। तो इसका आंसर है 1844।
क्वेश्चन नंबर एट जो है द मैगजीन द कोऑपरेटर, और ये किसने लिखी है वो भी आपको पता होना चाहिए। द कोऑपरेटिव जो मंथली जर्नल है किसने लिखा है वो भी पता होना चाहिए। और ये पब्लिश किसने की, ये की एन सी यू आई ने, एन सी सी टी ने, एन सी सी ई ने, आई सी ए ने, इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस ने, या फिर इनमें से किसने की। तो इसका आंसर है एट्थ का जो आंसर है वो आंसर है ए, एन सी यू आई। और इसके अलावा आपको ये पता होना चाहिए द कोऑपरेटिव जो है ये मंथली जर्नल था, ये मैगजीन जो है किसने लिखी है। ओके, इसके लिए आपको लेक्चर देखना पड़ेगा ना, लेक्चर देख लें पता चल जाएगा, जो ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है आपने। Question number ten, single purpose cooperative societies are exclusively been organised in. तो ये आपको बताना है कि सिंगल पर्पस कोऑपरेटिव सोसाइटी जो ऑर्गेनाइज की थी वो कहाँ पे थी, इंडिया में, डेनमार्क, जर्मनी या जापान। तो ये डेनमार्क में जो थी सिंगल पर्पस के लिए। सिंगल पर्पस हो गया जैसे अगर मिल्क के लिए है तो वो मिल्क के लिए रहेगी, या फिर अगर किसी और के लिए जैसे हैंडीक्राफ्ट्स है तो हैंडीक्राफ्ट्स के लिए रहेंगी। ओके, तो ये सिंगल पर्पस के लिए कोऑपरेटिव सोसाइटी जो बनाई थी ये स्टार्टिंग में कहाँ बनाई थी, डेनमार्क में। तो लेक्चर देख लें स्टार्टिंग के, आपको पता चल जाएगा कि ये क्या कहाँ से हम डिस्कस कर रहे हैं। आई मोस्ट जितने आई होप जितने भी लेक्चर हमने डिस्कस किए हैं उसी में से क्वेश्चन निकल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है N C D C was establish in the year. तो आपको बताना है, स्क्रीन थोड़ी बड़ी कर देते हैं। N C D C was establish in the year, तो एन सी डी सी कब बना, तो आपको बताना चाहिए जो एन सी डी सी है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो है ये 1962 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट पास किया और इसी के नेक्स्ट ईयर 1963 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। ओके, तो आपको 1962 पे टिक नहीं करना है, जब एस्टेब्लिश आएगा, एस्टेब्लिश हो गया कब बना है, तो ये 1963 में। तो एक्ट कब पास हुआ पार्लियामेंट का, वो 1962 में। ओके, ये गलती नहीं करनी है आपने, यहाँ टिक नहीं करना है, आपने यहाँ करना है कि बना कब एन सी डी सी। ओके, इसका डिटेल लेक्चर जो है हम ऑलरेडी जो है डिस्कस कर चुके हैं, वो आप प्लेलिस्ट में जाके देख लें जिन्होंने नहीं देखा है। इसका answer C 1963। Okay, question number 12 जो है large size society were expected to have large membership ranging between, और इसमें बताना है कि जितनी भी लार्ज साइज सोसाइटी होती हैं तो उसमें कितने मेंबरशिप हो सकती हैं। ठीक है, एक सोसाइटी है उसमें मैक्सिमम जो है मेंबरशिप कितनी हो सकती है। ठीक है, जितनी भी वो लार्ज साइज़ की सोसाइटी होती हैं, ठीक है, बड़ी बड़ी जो सोसाइटी होती हैं उसमें कितने मेंबरशिप हो सकती है, हंड्रेड टू फोर हंड्रेड या फिर three hundred to five hundred, two hundred to five five hundred, four hundred to eight hundred. तो इसका आंसर है ट्वेल्व का आंसर है बी पार्ट। ओके, इसके अलावा थर्टीन इंपॉर्टेंट नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, NABARD was establish in the year, तो आपको ये पता होना चाहिए, इसका लेक्चर भी हमने डिस्कस कर लिया है ऑलरेडी, फुल डिटेल नाबार्ड की स्कीम्स क्या है और सब डिटेल में डिस्कस किया है, तो आपको पता होना चाहिए। नाबार्ड जो है 1981 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट पास किया और इसी के नेक्स्ट ईयर जो है 1982 में इसको एस्टेब्लिश किया गया, बनाया गया। तो पहले parliament of India act pass करेगी, कोई भी नेशनल लेवल पे बॉडी बनती है, ठीक है, तो उसके लिए पार्लियामेंट में एक्ट पास होता है और फिर ही बॉडी जाके बनती है। तो इसका आंसर क्या आएगा, जैसे फॉर एग्जांपल ना आरबीआई बना था, आरबीआई एक्ट जो आया है वो 1934 में आया है, लेकिन आरबीआई बैंक कब बनाया, 1935 में। तो ये कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको। एस्टेब्लिश जब भी आएगा तो इसका मतलब हो गया एक्ट पे नहीं बात कर रहे हैं कि बनाई कब बॉडी, तो ओके। ऑप्शन है ए 1982, 1984, 1948, 1977। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर है जो हमने ऑलरेडी बताया nineteen sixty, sorry 1982। Okay, question number 15 important नहीं है। क्वेश्चन नंबर 16 जो है, which cooperative is establish for the development of tribes in India. तो आपने बताना है कि इसमें से कौन, कौन सी कोऑपरेटिव है जो एस्टेब्लिश की गई थी ट्राइब्स की डेवलपमेंट के लिए इंडिया में। तो इसका आंसर क्या हो सकता है, लैम्प्स, नेफिड, इफ्को, क्रिबको। ओके, इनकी फुल फॉर्म क्या है ये सब पता होना चाहिए, जो कि लेक्चर आने वाले हैं उसमें हम डिस्कस कर देंगे सब। ओके, इसका आंसर है ए, लैम्प्स। ओके, मेरी ऑलरेडी बुक जो मार्केट में आ चुकी है उसमें सब कुछ डिस्कस किया है और इसमें जितने भी ओल्ड पेपर हैं वो सब 500 प्लस जो है MCQ मैंने डिस्कस किए हैं उसमें बुक में। तो जिन्होंने नहीं लिए वो ले लें, जो नहीं लेना चाहते हैं वो लेक्चर देख लें, उसमें कोई परेशानी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 17 जो है, एनडीडीबी को कब कंस्टिट्यूट किया गया? एनडीडीबी इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड को कब कंस्टिट्यूट किया गया? 1968, 1960, 1965, 1970। तो इसका आंसर क्या है? 17 का आंसर है 1965। ओके, तो इसको डिटेल में डिस्कस किया हमने, वो लेक्चर आएगा उसमें आप देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 नहीं इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे स्टेट का है ही नहीं। और इसके अलावा जितने भी ये क्वेश्चन है आपको प्रैक्टिस करने ही करने हैं क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपको आएंगे। क्वेश्चन नंबर 19 जो है, all India rural credit survey committee को किसी और नाम से भी जाना जाता है। तो आपने बताना है All India Rural Credit Survey Committee, एक कमेटी बैठाई गई थी रूरल को, रूरल एरिया को क्रेडिट कैसे देना है, तो उस पर एक सर्वे किया गया था, तो वो उस कमेटी का नाम बताना आपने। Grewal committee, Khusro committee, Maclagan committee या फिर वैद्यनाथन कमेटी। तो इसका आंसर है ए। तो ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर इसी पे आ रहा है। जितनी भी कमेटीज़ इंडिया में कौन कौन सी है, history of cooperative in India और उसकी कमेटी और लॉ जो है वो क्या है, वो नेक्स्ट लेक्चर उसी पे आ रहा है। ओके, नेक्स्ट आपका आ गया ट्वेंटी, इंपॉर्टेंट नहीं है। Question number twenty one, RBI act was passed in the year. तो आरबीआई एक्ट कब पास हुआ? तो मैंने पहले भी बता दिया, आरबीआई हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है, वो देख लें, जिन्होंने नहीं देखा, जिन्होंने देखा है वो उनको ये आंसर आना चाहिए इसका। आरबीआई एक्ट जो है वो 1934 में पास हुआ है और बैंक जो बना है वो 1935 में बना है। ओके, तो इसमें आंसर जो है 1934 आएगा या 1935 आएगा, ठीक है। ये एक्ट है और ये एस्टेब्लिश है, ठीक है। अब आपने बताना है कि एक्ट कब पास हुआ है। ओके, जब इसकी जगह अगर आता है एस्टेब्लिश तो आंसर क्या आना था 1935। यहाँ लिखा है एक्ट कब पास हुआ है, तो आपने आंसर करना है बी पार्ट। ओके, समझ गए ना। जब लिखा होगा RBI was establish in the year, तो आपने आंसर लिखना है 1935। आरबीआई एक्ट कब पास हुआ तो वो 1934। ओके, फिर आ गया question number 22, the chairman of the cooperative planning committee was. तो आपने बताना है कि कोऑपरेटिव प्लानिंग कमेटी बैठाई गई थी इंडिया में, उसके चेयरमैन कौन थे। ओके, तो इसका आंसर डायरेक्ट बता देता हूँ मैं 22 का सी पार्ट, आर जी सारिया जो है इन कमेटी के क्या थे, चेयरमैन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 जो है, statutory responsibility of audit of cooperative society is vested with. तो ये स्टैट्यूटरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी COOPERATIVE SOCIETY की किसके पास है? ऑडिटर के पास, डायरेक्टर के पास, मेंबर के पास या फिर रजिस्ट्रार के पास? क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर है डी, रजिस्ट्रार। ये ही ऑडिट करते हैं। किसको ऑडिट करना COOPERATIVE SOCIETY की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? रजिस्ट्रार की। तो ये जब आप पढ़ोगे Jammu Kashmir COOPERATIVE SOCIETY act जो है 1989 वाला, तो या फिर 2001 वाला रूल जो आए हैं, तो इसमें जो है डायरेक्टली मेंशन किया गया है, हम डिस्कस करेंगे उसके डिटेल में। ये है रजिस्ट्रार। ओके, नेक्स्ट आ गया question number 24, dash is a written and pre determined plan of action for conducting an audit. तो आपने इसका आंसर बताना है 24 का आंसर इसका A, audit programme. Okay, question number 25, dash is the backbone of auditing. तो आपको बताना है ऑडिटिंग करने के लिए इनमें से बैकबोन किसको माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर है वोचिंग। ओके, ये फैक्चुअल डाटा है, आपने डायरेक्ट याद कर देना है। ओके, क्वेश्चन नंबर 26 नहीं इंपॉर्टेंट है, इसकी जगह हम जे एंड के लगा देंगे, वो डिस्कस कर देंगे। ओके, फिर इसके बाद डायरेक्ट जाते हैं जो इंपॉर्टेंट है। ओके, जस्ट वेट, हाँ ये ठीक है। तो, अ, क्वेश्चन नंबर 33 जो है, dash is the appellate authority vested with the power of appeal, revision and review. अगर आपने मेरा लेक्चर देखा है J and K cooperative society act 1989 वाला, उसमें मैंने डिस्कस किया था कि ये चैप्टर नंबर इतने में ये डिस्कस किया है अपील, रिवीजन एंड रिव्यू। अगर वो आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा तो आप इसका आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 का जो आंसर है वो क्या है वो आपने बताना है। Tribunal, registrar, circular, circle cooperative union या फिर गवर्नमेंट, किसके पास अपीलेट अथॉरिटी की पावर है कि वो अपील कर सके, रिवीजन कर सके और रिव्यू कर सके इसको, COOPERATIVE SOCIETY को। तो इसका है ट्रिब्यूनल। ओके, इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 37 जो है, responsibility of cooperative audit is entrusted with. तो आपने बताना है कि कोऑपरेटिव को ऑडिट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है। तो इसका आंसर है 37 का B part, director of the cooperative audit. Okay, ये इंपॉर्टेंट डाटा है, ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए। Okay, maximum amount to be paid by the cooperative society as audit fees, audit करने की फीस जो है वो कितनी है मैक्सिमम COOPERATIVE SOCIETY की। 38 का जो आंसर है वो है बीस, बी, ठीक है, पार्ट बी जो है इसका ऑप्शन में जो बी है वो आंसर है। Question number 39, head of the cooperative department is. तो कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट का हेड जो है उनका नाम मतलब कौन होते हैं? डायरेक्टर होते हैं, चेयरमैन होते हैं, रजिस्ट्रार होते हैं या सेक्रेटरी होते हैं? Head of the cooperative department, जैसे जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट है तो इनके हेड कौन है? तो आपने बताना है। 39 का आंसर क्या है? रजिस्ट्रार, क्योंकि आपकी पोस्ट कौन सी है? assistant registrar, इसके ऊपर जो आता है वो रजिस्ट्रार आता है, ठीक है। तो जे एंड के कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट का हेड कौन होगा? रजिस्ट्रार। assistant registrar एक्चुअली क्या होता है कि एक डिस्ट्रिक्ट दिया जाता है, उसमें assistant registrar होते हैं बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट, जैसे, अ, जम्मू कश्मीर में फॉर एग्जांपल जैसे 22 डिस्ट्रिक्ट थे पहले, लद्दाख जब था, अब लद्दाख लेह और लद्दाख अलग हो गए तो अब 20 डिस्ट्रिक्ट हैं, 10 जम्मू में, 10 कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट। तो 10 डिस्ट्रिक्ट में ASSISTANT REGISTRAR अलग अलग होंगे, उनके ऊपर जो है फिर लास्ट में स्टेट पे जो है स्टेट लेवल पे रजिस्ट्रार होता है। ओके, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपका क्या आ गया, ASSISTANT REGISTRAR, बहुत सारे। ओके, तो head of the cooperative department, जैसे हम आपको बोला जाएगा कि जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट का हेड कौन है, तो वो आता है registrar of the state. Okay, तो ASSISTANT REGISTRAR डिस्ट्रिक्ट में लगते हैं। ओके, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे उनकी पोस्ट होती है। क्वेश्चन नंबर 40 है, final authority of the cooperative society shall be shall be vested with. तो फाइनल अथॉरिटी कौन होता है cooperative society का, तो आपने बताना है। ऑप्शन है A board of director, general body, secretary, managing committee. अब ये जो चीज़ है ना, ये आपके एक्ट में दिया है 1989 में, तो उसमें हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं, तो वेट करें उसका, वो लेक्चर आने वाले हैं, उसमें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको आंसर इसका पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 40 का जो आंसर है वो ऑप्शन है B, general body. Okay, All India Cooperative Congress was held in, तो आपको बताना है इसका आंसर क्वेश्चन नंबर 41 का, ऑल इंडिया COOPERATIVE SOCIETY जो है ये कब बनी थी, 1950, 1960, 1945, 1956। क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर है 1956। Okay, next, agriculture refinance corporation was set up in, तो आपको बताना है कि एग्रीकल्चर रीफाइनेंस कॉरपोरेशन जो है वो कब बनी थी। ओके, 1960, 1950, 1962, 1965। तो इसका आंसर जो है 42 का वो है आंसर सी, 1962। ओके, ये फैक्चुअल डाटा है, आपको याद करना है। नेक्स्ट आ गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 43, multi state cooperative society act. Multi state cooperative society जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया है, ठीक है, ये रखो, इंडिया जो है बहुत सारी स्टेट्स हैं, बहुत सारी स्टेट को चलाने के लिए कौन सा एक्ट बनेगा, तो वो बनेगा मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट। लेकिन अगर खाली जे एंड के पे COOPERATIVE SOCIETY है, तो जे एंड के की COOPERATIVE SOCIETY अगर है खाली जे एंड के में, तो उनके लिए स्टेट कोऑपरेटिव लॉ ही, स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट जो है वो अप्लाई होता है। लेकिन बहुत सारी अगर स्टेट होंगी उसमें जैसे अमूल है, अमूल का ब्रांड जो है दूध सब पीते हैं और सब स्टेट में आता है, इंडिया के हर स्टेट में, तो उनको जो है उनके लिए जो एक्ट बना है वो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट बनाया गया है। ओके, लेकिन अगर खाली एक ही स्टेट में कोऑपरेटिव्स हैं तो वो उसी स्टेट के एक्ट के थ्रू रनिंग होती हैं। ओके, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट जो है वो इनेक्ट कब हुआ ये आपको बताना है। 1975, 1980, 1982, 1984। ठीक है, 43 का आंसर है डी, 1984। ठीक है, लेकिन इसको जो एक्ट आया था इसको मॉडिफाई किया गया है 2002 में। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। हम डिस्कस करने वाले अभी इसके बाद लेक्चर वही आएगा कि COOPERATIVE SOCIETY के एक्ट जो है कब है, मतलब इसको अमेंडमेंट कब किया गया। ये वाला एक्ट आया 1984 में, इसी को अमेंडमेंट किया गया है 2002 में, ठीक है। वो हम डिस्कस करेंगे इसी के बाद जो लेक्चर आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 जो है, dash commission submitted the report. आपने बताना कमीशन का नाम जिसने सबमिट की थी report for framing cooperative society act ninety, 1904। तो 1904 जो एक्ट है जिसका फुल नाम है cooperative credit, cooperative credit society act, okay, 1904। जब क्रेडिट लिखा होगा तब 94 क्रेडिट को हटा दो, ये वाला वर्ड हटा दो, COOPERATIVE SOCIETY एक्ट इधर आ जाएगा 1912। तो ये दोनों में अंतर है। जब आएगा COOPERATIVE SOCIETY एक्ट तो 1912 टिक करना है और 4 आएगा तो क्रेडिट आ जाएगा, ठीक है। COOPERATIVE SOCIETY एक्ट नाइनटीन नाइनटीन ज़ीरो फोर, ठीक है, ये थोड़ा सा गलत दिया है, इधर कोऑपरेटिव क्रेडिट आना चाहिए। ओके, अब लिखा है उन्होंने 1904 तो फिर तो कोई बात नहीं है, अगर नहीं दिया होगा तो फिर जब भी कोऑपरेटिव क्रेडिट दिया होगा तो वो अपने टिक किसी पे करना। ओके, तो कमीशन कौन सा बताया गया जिसने सबमिट रिपोर्ट की थी? Sir Edward Law, Nicholson, Vaidyanathan, Venkata Pai. तो ये आपको पता है कि नाइकलसन की वजह से ये एक्ट बना था। 44 का आंसर है आंसर, अच्छा कमीशन किसने बैठाया था? इस क्वेश्चन पेपर का जो आंसर की है उसमें आंसर ए लिखा है, ठीक है। अब आंसर की में अगर ये लिखा है लेकिन मुझे लगता है कि आंसर इसका बी होना चाहिए, ठीक है। इसको डिस्कस करेंगे लेटर ऑन अगर इसकी में कोई प्रॉब्लम होगी। ओके, आंसर की में आंसर दिया है एडवर्ड ला, लेकिन मुझे लग रहा है कि इसका आंसर ये होना चाहिए। ओके, जब लेक्चर आएगा तो मैं बता दूंगा। नेक्स्ट, इसके बाद 45 नहीं इंपॉर्टेंट है, 46 इंपॉर्टेंट है। Okay, dash operates under state domination. State domination के अंडर जो है ऑपरेट करती है। Capitalism, socialism, communism, all of the above. 46 का जो आंसर है वो है आंसर बी, सोशलिज्म। सोशलिज्म जो है वो स्टेट डोमिनेशन, मतलब सोशलिज्म हो गया, सोशलिज्म स्टेट जो है वो सोशलिस्ट आइडिया होता है स्टेट का, ठीक है, इंडियन स्टेट का, ठीक है। तो इसमें आएगा socialism. Apex body of ICA is a executive committee, director, general assembly, general secretary. Okay, तो 47 का आंसर है सी, जनरल असेंबली। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको सब जो है वो पता होना चाहिए। 48 का जो है equitable Rochdale Equitable Pioneer Society in England came into existence in the year. तो आपको बताना है कि रॉचडेल इक्विटेबल पायनियर सोसाइटी जो लंदन में हुई थी, इंग्लैंड में, वो कब एग्जिस्टेंस में आई। तो इसका आंसर आपको कंफ्यूजन के लिए इतने सारे दिए ऑप्शन, आपको डायरेक्ट एक ही याद कर देना है। वो आंसर क्या है, 1844, option B. Capitalism is an economic order where economic activity are carried out by. तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है और 49 का आंसर है सी, प्राइवेट इंडिविजुअल, जो मैंने डिटेल में डिस्कस किया है। ठीक है, consumer federation was started in the year. तो आपने बताना है कंज्यूमर फेडरेशन जो है किस ईयर में स्टार्ट हुई थी इंडिया में। क्वेश्चन नंबर 50 का आंसर है ए। ओके, और नेक्स्ट जो है इसके बाद जितना भी है नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट 50 क्वेश्चन। ओके, ताकि आपका ये प्रैक्टिस हो जाए। ये क्यों प्रैक्टिस करना है आपने, देखो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, जितनी थ्योरी पढ़ लोगे ना तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको एक आइडिया हो जाएगा कि थ्योरी किस किस तरीके से पढ़नी है। तो ये एज ए मॉक टेस्ट इसको देखो कि ये एक मॉक टेस्ट है। ओके, इसको आपने प्रैक्टिस करना ही करना है, जितने भी ओल्ड पेपर किसी भी स्टेट के हो। तो मैंने आज ये डिस्कस किया। अब नेक्स्ट जो ये एक्चुअल में केरला स्टेट का जो है वो एग्ज़ाम, केरला स्टेट का जो है ये पेपर है, old paper. Okay, J and K का नहीं, नहीं है क्योंकि जे एंड के में अभी तक कोई भी एग्ज़ाम ऐसा हुआ नहीं है। ठीक है, assistant registrar का I think so, क्योंकि मुझे कोई मिला नहीं, आपको कहाँ मिलेगा। ओके, और ये केरला स्टेट का था और यही मॉडल जो है ये JKPSC के लिए भी रहेगा क्योंकि ऑलरेडी एग्ज़ाम इधर ही कंडक्ट हुआ है। इसके अलावा दो तीन स्टेट में भी एग्ज़ाम कंडक्ट हुए हैं COOPERATIVE SOCIETY के लिए, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि ओल्ड पेपर कैसे आ रहा है, आपको एक आइडिया बन जाएगा। जब तक आइडिया नहीं होगा कि क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं तो आप नहीं, जितनी मर्जी थ्योरी पढ़ लोगे आपका आंसर नहीं ठीक हो सकते हैं। ओके, तो थ्योरी पढ़ें, साथ में MCQ प्रैक्टिस करें जितना हो सकता है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर आएगा वो हम 51, क्वेश्चन नंबर 51 से लेके 100 तक क्वेश्चन जो है डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो लोग भी पहली बार विजिट करें, kindly do subscribe our channel, because हमने कोऑपरेटिव सेक्शन जो है फुल कंप्लीट करनी है, जितना भी उसमें सिलेबस है। और ऑलमोस्ट आपको बता देते हैं सिलेबस कितना हमने कंप्लीट किया है और कितना नहीं। ये उनके लिए है जो जो पहली बार विजिट कर रहे थे हमारे चैनल पे। हमने जो सिलेबस स्टार्ट किया था वो हमने जैसे आपके सिलेबस में कोऑपरेटिव सेक्शन जो है वो दिया है, हिस्टोरिकल जितना भी दिया आपकी स्क्रीन पे। ओके, हमने स्टार्ट किया था यहाँ से, ऐसे करके सिलेबस को स्टार्ट किया था। तो ये हमने ऑलरेडी सब डिस्कस कर दिया है। कोऑपरेटिव बैंक पढ़ दिया है, पैक्स पढ़ दिया है, रेगुलेटरी रोल पढ़ दिया आरबीआई का, नाबार्ड पढ़ लिया, एनसीडीसी कितनी स्कीम्स हैं ये पढ़ ली हैं, और इसके अलावा जम्मू कश्मीर के एक्ट जितने भी हैं ये हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके चैप्टर कितने सेक्शन है वो देख लें, और इसका डिटेल में डिस्कशन आएगी एक घंटे की, क्योंकि उससे कम लेक्चर बनेगा नहीं, तो उसको कंप्लीट डिस्कस करेंगे हम।
और उसके बाद हमारा जो लेक्चर आया था वो आया था ये, इस पर ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। लेक्चर नंबर 14 के बाद देख लें, लेक्चर नंबर 14 जो है प्लेलिस्ट में जाके देखें, लेक्चर 14 के बाद जितने भी लेक्चर आए हैं वो फुल लेक्चर हैं, और स्टार्टिंग वाले भी देखें लेक्चर नंबर 1 से लेके अभी तक जितने भी लेक्चर आए हैं। ओके, लेक्चर नंबर 3 और 4 के बाद जो लेक्चर हैं वो है इस पर, ये वाला। ओके, और ये जो है ये हम डिस्कस कर चुके हैं यूनिट 1। यूनिट सेकंड जो है इसके history of cooperative movement in India, इसमें ओरिजिन पढ़ चुके हैं। अब डेवलपमेंट और कौन कौन से लॉज और कमेटी जो है ये नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें डिस्कस कर देंगे। और नेक्स्ट जो है टाइप्स ऑफ कोऑपरेटिव पढ़ेंगे और साथ में देखेंगे ये जो एक्ट है इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद हमारा सिलेबस जो है ख़त्म हो जाएगा, फिर हम शिफ्ट करेंगे किस पे, या हिस्ट्री पे और ज्योग्राफी के अगर टाइम लगा मेरे को। ओके, फिर ज्योग्राफी पढ़ेंगे या हिस्ट्री। ओके, जो लोग भी पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे थे kindly do subscribe our channel, thank you so much. और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। यार लेक्चर बनाने में बहुत मेहनत लगती है और सब्सक्राइब कर लिया करो। और मोर देन 60% वो लोग हैं जिन्होंने अभी लेक्चर तो देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। Okay, kindly do subscribe, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।